Hello guys, welcome back to our YouTube channel let's study coaching centre. मैं हूं शिवम दीक्षित और आपको ये टॉपिक एक्सप्लेन करने जा रहा हूं जिसका नाम है एवरेज और Mean Value of A.C., यानी Alternating Current का एवरेज वैल्यू। लेकिन ये याद रखिएगा कि ये हम किसके लिए सॉल्व कर रहे हैं, केवल half of circle, यानी एक पूरा सर्कल जो कंप्लीट करता है A.C., केवल उसका हाफ हम कैलकुलेट करेंगे, यानी for T by two time. ठीक, तो सबसे पहले हम ये जान लें कि कांस्टेंट करंट जो होता है उसकी वैल्यू कितनी होगी। तो I is equal to क्या हो जाएगा, I naught sine omega T, यही तो हो जाएगा। I की वैल्यू आप क्या पढ़े हैं A.C. में, I is equal to I naught sine omega T, ठीक। और ये कांस्टेंट करंट जो है ये हम कितने टाइम के लिए मान लें, तो यहीं पे लिख देते हैं फॉर डी टी टाइम, हम यही मान लेते हैं। ठीक, तो ऐसे में सबसे पहले हमें ये पता होगा कि I is equal to एक और भी फॉर्मूला होता है D Q by D T. ठीक, तो अगर हम इसका इससे मल्टीप्लाई करें तो ये हो जाएगा I D T is equal to D Q. तो दोनों तरफ हम क्या कर लें, इंटीग्रेशन कर लें। इधर इंटीग्रेशन करेंगे, ज़ीरो से क्यू लिमिट सेट करेंगे, और ये डी टी के रेस्पेक्ट में इंटीग्रेशन हो रहा है इसलिए हम इसमें सेट करेंगे ज़ीरो से लेकर के, और क्योंकि half circle हमें लेना है इसलिए half circle को कंप्लीट करने के लिए जो time period होगा वो टी बाई टू लगेगा। आई के जगह पर हम क्या लिख सकते हैं, I naught sine omega T, और इसकी लिमिट सेट हो जाएगी ज़ीरो से लेकर के टी बाई टू तक, और ये हो जाएगा डी क्यू ज़ीरो से लेकर के क्यू तक। जो कांस्टेंट वैल्यू है ये तो बाहर आ जाएगा इंटीग्रेशन में। फिर साइन ओमेगा टी का इंटीग्रेशन क्या हो जाता है, cos omega T by omega in minus, ठीक, और लिमिट ज़ीरो से लेकर के टी बाई टू तक। ये देखिए डी क्यू का अगर इंटीग्रेशन करेंगे तो ये कंप्लीट क्यू हो जाएगा और लिमिट है ज़ीरो से लेकर के क्यू तक। ठीक, ये माइनस बाहर निकाल लें और ओमेगा बाहर निकाल लें क्योंकि ये दोनों वैल्यू कांस्टेंट है। तो अंदर क्या बच गया, कॉस ओमेगा टी ज़ीरो से लेकर के टी बाई टू तक। यहाँ हम वैल्यू सीधे माइनस कर दें अगर, अब यहाँ हम लिखें आगे, ठीक, ये है माइनस में आई नॉट ओमेगा। अब देखिए कॉस ओमेगा के जगह पर हम क्या लिख सकते हैं, टू पाई बाई टी। आपको ये फॉर्मूला याद होना चाहिए। और स्मॉल टी की जगह पर सबसे पहले ऑप्टिमम यानी जो अपर वैल्यू है वो लिखेंगे, यानी टी बाई टू। फिर हमें क्या करना होता है, माइनस करना होता है, फिर यही वैल्यू कॉस ओमेगा और टी के जगह पर लिखना है क्या, zero. ठीक, तो ओमेगा के जगह पर हम ओमेगा लिखें या फिर टू पाई बाई टी लिखें। कई बार बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कि यहाँ लिखें लेकिन यहाँ नहीं लिखें, तो आप कुछ भी लिखेंगे तो भी हमारा आंसर सेम ही आएगा। और इस तरफ q माइनस ज़ीरो की वैल्यू क्या आई है, क्यू आई है। ठीक है, अब देखिए ये जो है ये हो जाएगा आई नॉट, ओमेगा के जगह पर क्या लिखेंगे, टू पाई बाई टी। ये हो जाएगा टी से टी कट गया, टू से टू कट गया, यानी ये हो गया कॉस पाई, फिर माइनस कॉस, किसी भी वैल्यू का जीरो से मल्टीप्लाई करेंगे आंसर आ जाएगा zero is equal to Q हो गया। ये रेसिप्रोकल होकर के जा करके ऊपर लग जाएगा, यानी I naught T by two pi, और कॉस पाई की वैल्यू होती है माइनस वन और कॉस ज़ीरो की वैल्यू होती है one is equal to Q. ये हो गया minus I naught T by two pi into, इन दोनों को अगर ऐड करेंगे तो माइनस टू हो जाएगा इज इक्वल टू क्यू। अब देखिए ये टू से ये टू कट गया, माइनस और माइनस प्लस हो गया, यानी ये हो गया I naught T by pi is equal to Q. ठीक, तो ये तो हमारा चार्ज निकल गया, लेकिन हमें करंट निकालना ना, तो current in T by two time, T by two time half circle complete कर रहा था एसी, ध्यान दीजिएगा ये यहाँ से यहाँ तक ज़ीरो से लेकर के टी बाई टू टाइम तक हुआ है ना। तो करंट की वैल्यू निकालनी है तो ये क्या हो जाएगा, Q by T by two लेना है हमें। तो I is equal to, अब क्यू की वैल्यू जा करके रखिए, क्यू की वैल्यू क्या है, I naught T by pi, और उसके नीचे क्या लिखना है, टी बाई टू। अब टी से टी काट दीजिए, ये चला जाएगा ऊपर two I naught by pi. अगर आप देखेंगे टू को ट्वेंटी टू बाई सेवन से डिवाइड करेंगे तो आंसर आ जाएगा zero point six three seven. तो इसकी वैल्यू हम लिख ले रहे हैं zero point six three seven I naught. किसकी वैल्यू है, आई की वैल्यू है। ठीक, ऐसे ही आप ये भी लिख सकते हैं सिमिलरली, यानी इसी तरीके से E M F, E M F is also equal to E naught into zero point six three seven, यानी ई एम एफ की वैल्यू क्या आ जाएगी, zero point six three seven times of E naught. ठीक, तो उम्मीद है कि आप ये पूरा सॉल्यूशन समझ गए होंगे और कॉन्सेप्ट समझ गए होंगे। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, कमेंट करके बताना ना भूलिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा अगर आपको ये समझ में आ गया हो तो। बहुत बहुत धन्यवाद इस वीडियो को देखने के लिए, अंत तक जुड़े रहिएगा हमारे साथ।